Namashkar dosto, मैं हूँ प्रीतिका लूनिया और आप देख रहे हैं captain pritika. ache mata pita kaise bane सकते हैं, ये बात मैं थोड़े से बाद में करूँगी। पहले मुझे एक बात क्लियर करनी थी। हम में से कई माता पिता को ये लगता है कि अगर हम अपने बच्चे को अच्छे स्कूल में नहीं दाखिला करा पाए या फिर अच्छे ट्यूशन्स नहीं दिला पा रहे हैं या महंगे खिलौने या चीज़ें या सामान नहीं दिला पा रहे हैं या बहुत सारे क्लासेस नहीं करा पा रहे हैं, तो हम एक बहुत ही, ये तो नहीं बोलूँगी कि अच्छे माता पिता नहीं है, बट हमें लगता है कि हम सफल सक्सेसफुल माता पिता नहीं हैं। तो इस चीज़ को क्लियर करने के लिए ना मैं थोड़े से आपको आपके ही पास्ट में ले जाना चाहूँगी। आज अगर आप अपने बचपन का सोचो तो आपके कौन से जो ऐसे मोमेंट्स हैं जो आपको याद आते हैं पहले से? क्या आपको वो मोमेंट्स अच्छे से याद आते हैं कि हाँ मैंने इतना महंगा सामान ख़रीदा था या मुझे इतने बढ़िया खिलौने मिले थे या फिर कुछ भी चीज़ जो फिर पैसों से ख़रीदी गई थी, या फिर वो मोमेंट्स बचपन की यादें ज़्यादा आती है या ज़्यादा टचिंग लगती है जब आपको अपने पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, जैसे कि मार्क्स कम आए थे या आप दुखी थे या आप सैड थे कोई चीज़ को लेके और आपके पेरेंट्स आपके साथ खड़े थे, आपका सपोर्ट कर रहे थे और बोले कि it's okay to fail, कोई बात नहीं है, it's not the end of the world, या फिर जो भी है आप आपको मोटिवेट कर रहे थे। इमोशनल सपोर्ट जो हमें मिला था वो बातें हम याद रख जाते हैं। मटीरियल चीज़ें, यार मटीरियल चीज़ें मतलब कोई भी चीज़ जो पैसों से खरीदी गई है, कोई भी सामान जो पैसे से खरीदा, कोई भी फैसिलिटी जो पैसों से खरीदी गई है, वो सब बाद में आता है। पहले आता है इमोशनल सपोर्ट कितना मिला है। और सिर्फ ये पॉजिटिव वाली बात नहीं है, आप नेगेटिव भी देख सकते हो। अगर किसी का बचपन इतना अच्छा नहीं रहा है, किसी के माता पिता अगर उसको हर टाइम कंपेयर करते थे या हर टाइम उसको बोलते थे कि तुम ज़िंदगी में कभी कुछ कर ही नहीं सकते, तुमसे अच्छा तो ये है, तुमसे कुछ नहीं हो सकता, तो वो भी याद रहता है। भले ही हो सकता है एक बच्चे की ज़िंदगी में सारे फैसिलिटीज़ है, सारी सुख सुविधाएं हैं, पर उनके पेरेंट्स से उन्हें कभी सपोर्ट नहीं मिला, हमेशा धुतकारते ही रहे कि तुम क्या कर सकते हो, तुमसे अच्छा तो ये है, तुमसे अच्छा तो वो है, तुमसे ये नहीं होगा, तुमसे वो नहीं होगा, तो वो बातें घर कर जाती है। तो सबसे पहले इस चीज़ को दिमाग से निकाल दें कि सामान से, पैसों से खरीदी हुई कोई भी फैसिलिटी या चीज़ से एक माता पिता अच्छे या बुरे बनते हैं, उससे नहीं बनते, वो डेफिनेशन नहीं होती। आपसे जितना बन पा रहा है आप हंड्रेड परसेंट दोगे। हर एक पेरेंट अपने बच्चे के लिए बेस्ट चाहता है। पेरेंट, पेरेंट्स का और पेरेंटिंग का कोई कंपैरिजन नहीं होता है। कभी भी किसी भी पेरेंट्स को जज मत करिए। हर पेरेंट अपने बच्चे के लिए सबसे बढ़िया बेस्ट ही चाहेगा। अब हम आते हैं मुद्दे की बात में, यानी कि हम ache mata pita kaise bane. सबसे पहली चीज़ जो अच्छे माता पिता नहीं करते हैं वो है कंपेयर करना। अच्छे माता पिता कभी भी अपने बच्चों को कंपेयर नहीं करते कि उसकी बेटी के इतने अच्छे मार्क्स आ गए, या उसका बेटा इतना अच्छा स्पोर्ट्स में है, या उसका बच्चा पूरे घर के कामों में कितना हाथ बटाता है। अच्छे पेरेंट्स वो नहीं करते। अच्छे पेरेंट्स क्या करते हैं? अच्छे पेरेंट्स जो भी बच्चे की प्रॉब्लम है वो उसको सॉल्व करने में मदद करते हैं। अगर स्पोर्ट्स में ठीक नहीं है और उन्हें लगता है कि स्पोर्ट्स में अच्छा कर सकता है बट ये मेहनत नहीं कर रहा, तो उन्हें समझाया जाता है कि तुमको ऐसे मेहनत करने दीजिए, तुम ट्राई तो करो, इतना कर सकते हो या जो भी है, इस तरह से समझाया जाता है कि तुम कर सकते हो, ये नहीं कि वो तुमसे अच्छा है तुम क्यों नहीं कर सकते हो। हमें बात को लाना है कि तुम भी कर सकते हो। कौन कर रहा है नहीं कर रहा है उससे हमें मतलब नहीं है। हमें आज दूसरों की तारीफ़ करके होगा क्या, आप मेरे को बताओ। आज मैं अगर शर्मा जी के लड़के का तारीफ़ करूँ कि उसका बच्चा पढ़ाई में वढ़ाई में सब में इतना अच्छा है, तो क्या बड़े होने के बाद शर्मा जी का लड़का आके कमा के मेरा मुझे पैसे दे के जाएगा <laughs> कि आपने मेरी उस टाइम पे इतनी तारीफ़ की थी इसलिए लीजिए मेरे कमाई का दस परसेंट आपका हुआ? नहीं ना, आपको आपका बेटा ही कमा कर देकर जाएगा या आपकी बेटी ही कमा कर देगी या आपका ख्याल रखेगी। तो उनका नाम लेने से कुछ नहीं होने वाला है, अपने काम अपनी फैमिली ही आने वाली है। तो हम क्यों किसी और का नाम लें, क्यों ना हम ऐसा कुछ सोचें कि कैसे अगर कुछ इश्यूज़ है भी तो उसे सॉल्व करने के तरीके के बारे में सोचें, ना कि कंपेयर करने के बारे में सोचें। तो नंबर वन चीज़ है कि कंपेयर नहीं करते अच्छे माता पिता। दूसरी चीज़ है, अच्छे माता पिता ना खुद एग्जाम्पल बनते हैं अपने बच्चों के लिए, ना कि दूसरों को एग्जाम्पल बनाते हैं कि उसको देखो उसको देखो। नहीं, तुम मुझसे सीखोगे। आज एक रिक्शा वाला है ना, रिक्शा वाला भी अपने बच्चों के लिए मिसाल छोड़ के जाता है, अपनी ज़िंदगी से उसे सीख दे के जाता है। हर चीज़ सिखाने से, बोल बोल से नहीं सिखाई जाती, देख के भी सीखी जाती है। आज रिक्शा वाला अपने बच्चे को क्या सीख देता है? ये कि तुम भी रिक्शा वाला बनना? नहीं, वो ये सीख देता है कि मैं जैसे मेहनत करता हूँ अपने जॉब में, जो भी मेरा जॉब है, वैसे ही तुम्हें भी करना है। मैं जैसे किसी से फरेबी नहीं करता कि रिक्शा में बैठ गए उसके बाद में दाम बढ़ा दिया, जो प्राइस है वही लेता हूँ, वही तुम्हें करना है। मैं झूठ नहीं बोलता अपने कस्टमर से, वही तुम्हें करना है। मैं अपने काम में डेडिकेटेड हूँ, डेली सात बजे जाता हूँ, डेली इतने बजे घर आता हूँ, तुम्हें भी डेडिकेटेड बनना है अपने काम में। ये सीख दी जाती है बच्चों को और अपने आप वो ग्रास्प करते हैं। जब वो अपने माता पिता को ऐसे करते हुए देखेंगे वो खुद भी वैसे ही बन जाएंगे। उसके लिए बोल बोल के सिखाने की ज़रूरत नहीं है। आपको खुद को एग्जाम्पल बनना है, ना कि दूसरों का एग्जाम्पल दिखाना है कि इसे देखो या उसे देखो। लास्ट चीज़ मैं ये बोलनी चाहूँगी कि अच्छे माता पिता बच्चों को शेम नहीं करते। शेम करना मत, शेम करना मतलब धुतकारना, उसमें उसकी कमी दिखाई देना, भले कंपेयर नहीं करो बट उसी को हर टाइम जताना कि तुम एकदम नाकाबिल हो, तुम पढ़ाई में ज़ीरो हो या तुम इस चीज़ में ज़ीरो हो या तुम में बुद्धि नहीं है, तुम थोड़ी सी बात तुमको समझ में नहीं आती, ईजीएस्ट जॉब जो हम तुमको देते हैं वो तुम नहीं करते, तुमको कभी कोई काम दे दो कुछ ना कुछ गड़बड़ उसमें होगा ही। शेम नहीं करते बच्चों को। जब बच्चों की गलतियाँ होती है उन्हें सुधारने का तरीका बताया जाता है, अगर हम बार बार शेम करते रहेंगे ना तो बच्चे हमसे झूठ बोलने लगेंगे। आज अपना ही सोचो, आप झूठ, कोई भी इंसान चाहे बच्चा हो या बड़ा हो, कब झूठ बोलता है? वो झूठ तब बोलता है जब उसको पता है कि सच बोलने से या तो डांट पड़ेगी या फिर सामने वाला एक्सेप्ट नहीं करेगा, तभी इंसान झूठ बोलता है। अगर बच्चे को पता है कि मेरी गलती हुई है, पर अगर मैं ये जाके अपने माता पिता को बोलूँ तो वो समझेंगे और मुझे शायद कुछ हेल्प करेंगे, तो वो ज़रूर आके आपको बताएगा। पर अगर उसे पता है तो उसे डांट ही पड़ने वाली है कि तुम ऐसा गलती कर कैसे सकते हो, तो धीरे धीरे, अभी तो छोटा है, बड़ा होने के बाद ना बताना ही बंद कर देगा कि पता है, या फिर छुपाने का तरीका ढूंढने इसको मैं इस गलती को कैसे छुपाऊँ, क्या करूँ कि इसको मैं मम्मी पापा को पता ही नहीं चले कि मैंने ये गलती की है। तो इसलिए बच्चे का फ्रेंड बनना ज़रूरी है। अच्छे माता पिता बनना कोई मुश्किल काम नहीं है। छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है, बस बेसिकली इतना ध्यान रखना है कि हम बच्चों के लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे जब भी उन्हें हमारी सपोर्ट की ज़रूरत है। बस हो गया, इतना सा था। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.